अब बस करना, और कितनी पिएगा?
नहीं पीऊंगा तो टेंशन से मर जाऊंगा यार। आंखें बंद करता हूं तो पुलिस दिखती है। पता नहीं इस दहशत में कब तक जीना पड़ेगा।
मैंने वकील को सारी बात बता दी है, वो कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा।
उसके आने तक जी भर कर पी, वरना तेरी डेड बॉडी।
चलो चलो, भागो भागो।
चलो।
आंख बंद करते ही पुलिस सामने आ जाती है। और कितने दिन यूं डर डर के जीना पड़ेगा? आंख बंद करते ही पुलिस सामने आ जाती है तो तुम जिंदा कैसे बचे? पुलिस सूंघ कर मुजरिमों को खोज निकालती है। सच नहीं बताया तो तुम लोगों की लाश यहां से जाएगी। अब बताओ, तुम लोगों का एक और जोड़ीदार नारायण कहाँ है? कहां पर है बताओ? हम्म
अ, अ, पता नहीं।
उसकी बीवी ने पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट लिखवाई है कि पिछले चार दिनों से वो लापता है। उसके घर वालों का कहना है कि वो तुमसे मिलने का कहकर घर से निकला था। तेरी जुबान को लकवा मार गया है, तुझे पता नहीं तेरा जोड़ीदार कहां पर है? वो तुम लोगों का बहुत वफादार दोस्त है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, उसकी बीवी ने कहा है। अब तो ये बता, तेरी लड़की के नाम पर जो सिम कार्ड है उसे कौन यूज करता है? जानता मैं भी हूं, बेचारी रोशनी, उसने कोई गुनाह नहीं किया, बेवजह फंस जाएगी, बचने के कोई चांस नहीं है, सारे सबूत उसके खिलाफ हैं। जाहिर सी बात है कि उसे बचाना सिर्फ तेरे हाथ में है।
सर, मैं सब कुछ बताता हूँ।
हमने तुम्हें जो एडवांस दिया था वो हमें वापस कर दो और तुम पीछे हट जाओ।
दो बार तो गेम फेल हो गया, अब हमें तुम्हारी बात पर कोई भरोसा नहीं है।
तू तो डूबेगा ही, हमें भी डुबाएगा।
परमार नाम का ऑफिसर इस केस की छानबीन कर रहा है। हमारे उसके साथ अच्छे संबंध हैं, फिर भी ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि वो हमारी कब्र जरूर खोदेगा।
काम होगा।
नहीं होगा, तुमसे नहीं होगा। तुम मारना भी मत। तुम्हें इस काम के लिए यहां हम लोग लाए थे, लेकिन अब हम ही ये काम तुमसे नहीं कराना चाहते हैं।
मैं जरूर मारूंगा।
तब भी हम लोग ही मारेंगे। मार दूंगा मार दूंगा कहकर तूने काम तो किया नहीं। अरे अब तक तूने किसी मच्छर को मारा है क्या? बोल। हैं?
नारायण, नारायण,
नारायण,
नारायण,
नारायण,
नारायण, नारायण,
नारायण,
नारायण, नारायण,
नारायण, नारायण,
तुमने नारायण को मार दिया। नारायण, नारायण,
नारायण,
तुमने मेरे दोस्त को मारा।
नारायण, ए, नो no no please.
रुको रुको।
उस समय हम लोगों को कुछ और नहीं सोचा। हम तीनों ने मिलकर नारायण की बॉडी को दफना दिया।
कितने करोड़ में कॉन्ट्रैक्ट किलर के साथ एग्रीमेंट किया था? बताओ बताओ।
तीन करोड़ में।
कितने दे चुके हो?
डेढ़ करोड़।
कौन कौन कितना देगा?
मैंने, ईपन ने और नारायण ने आधा।
हम्म, तो तुम सब उसके हिस्सेदार हो। ऐसी भी क्या जरूरत आन पड़ी जो सी एम की जान के इतने बड़े दुश्मन बन गए?
एक नहीं, बहुत सारी वजह है।
जब मैं तुमसे पूछूं तब तुम उस सवाल का सही सही जवाब देना, बीच में मत बोलो, है ना? हम्म, तुम बताओ,
जब से वो सी एम बने हैं तब से उन्होंने हमें परेशान करके रखा है।
सी एम ने तुम्हारी नसबंदी करवा दी थी क्या?
वो दुश्मन की तरह हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ गए थे। पूरी ईमानदारी से कोई बिजनेस कर सकता है क्या सर?
तुम लोग गलत धंधा करोगे और सरकार देखती रहेगी क्या?
सच कहता हूं, उन्होंने हमें बहुत परेशान किया सर।
अगर नया मुख्यमंत्री आया तो उसकी तरफ से तुम्हें मदद मिलेगी क्या? इधर इधर
इस तरह की कोई भी बात हमने नहीं सुनी सर।
ऐसी उम्मीद तो हम किसी से भी नहीं रखते हैं सर।
ना रखी होती तो तेरे चेहरे पे घमंड की ऐसी लहर नहीं दौड़ी होती। यह बात सच है, अगर मैं ये साबित कर दूं तो?
पब्लिक मीटिंग में वो हमारे
ए, यहां खड़ा हो जा। अब बोल, पब्लिक मीटिंग में क्या?
पब्लिक मीटिंग में उन्होंने हमारी बेइज्जती की। जब ये बात करने गया तो बदतमीज कहकर बाहर निकाला।
उसी दिन मैंने ठान लिया था कि उन्हें जान से मार दूंगा।
दुनिया के सामने हमारी जो बेइज्जती हुई उसकी भरपाई तो नहीं हो सकती है ना सर?
हम्म, सी एम की बातों से तुम्हें कहां कहां चोट लगी जरा देखूं तो। किलर से तुम्हें किसने मिलवाया? बोलो।
प्रेम जी भूटानी सर।
प्रेम जी बूटानी। ये बूटानी कौन है बे?
भूटानी भी एक बिजनेसमैन है।
किलर का नाम क्या है?
पता नहीं सर।
किस राज्य से है?
नहीं जानता सर।
उसकी भाषा क्या है?
हम लोगों से वो हिंदी में बात करता है, उसकी असली भाषा में नहीं मालूम सर।
तुम लोगों की साजिश में और कौन कौन शामिल है?
और कोई नहीं है सर।
कोई राजनेता है?
नहीं सर, कोई भी नहीं है।
सफेद झूठ बोल रहे हो।
सच कह रहे हैं सर, सच कह रहे हैं, कोई नहीं है।
हम्म, अब वो किलर कहां पर है?
पता नहीं सर। नारायण को गोली मारने के बाद अपना बैग लेकर।
जब पूछूं तभी जवाब देना, ये बात दो बार समझा चुका हूं ना। मैंने तुमसे नहीं पूछा, इससे पूछा था।
वो शायद ये शहर छोड़कर चला गया।
तुम्हारे ऐसा कहने का मतलब क्या है?
उसका साथ देने वाले हम ही लोग थे जो उसका सपोर्ट करते थे।
मुझे लगता है यह सब उसके इशारे पर हुआ है।
मुझे भी नहीं लगता कि अब वो इस इलाके में कहीं नजर आएगा।
मगर मुझे लगता है वो यहीं कहीं आसपास ही है।
जान से मार दूंगा तुम्हें भी। तू मुझे जानता नहीं है।
हेलो हेलो, इसे छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ो, गाड़ी में डालो इसे। पुलिस पर हाथ उठाता है। Hello sir.
कहाँ हो तुम?
सर मैं जरा थोड़ा बिजी हूँ।
तुम वहां किस काम में बिजी हो? मुझे बिना बताए तुम लोग वहां क्या खेल खेल रहे हो? मुझे क्या बेवकूफ समझ रखा है तुम लोगों ने? तुम्हें अभी इसी वक्त मेरे पास यहां पहुंचना होगा।
सर मैं कुछ काम कर रहा हूँ।
तुम ऐसा क्या काम कर रहे हो वहां?
क्या कर रहा हूँ ये बताने का टाइम नहीं है।
क्या परमार? आ? अब, हम्म हम्म तुमने तो सुना ही होगा मैं किस नाम से मशहूर हूं, पकाऊ पीटर। छोटे बड़े सभी लोग मुझे इसी नाम से पुकारते हैं। पुकारने दो, मुझे इसमें कोई आपत्ति नहीं। लेकिन मेरे काम करने के तरीके का मेरे अपने ही कुछ लोग विरोध करते हैं और इस बात से मुझे आपत्ति है। विरोध करने वालों में कुछ तो मेरे अपने हैं और कुछ राजनेता लोग हैं। बिल्कुल सही कह रहा हूं। खैर जाने दीजिए साहब, आप चाहो तो इसे रोक सकते हो।
काम की बात बोलो।
वैसे तो वह बहुत सीधा है, एक समय मेरे नीचे भी काम कर चुका है, हिम्मत वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन इस समय थोड़ा सर चढ़कर बोलने लगा है। यह मैं मानता हूं कि दो डी जी पी मिलके उसे हद से ज्यादा सर पर चढ़ा लिए हैं। परमार वही सी एम की केस की सारी छानबीन कर रहा है।
हम्म,
इसके साथ ही एक काम वो और कर रहा है, चमचागिरी।
वो क्या है?
मेरे खिलाफ, आपके खिलाफ, पार्टी के खिलाफ वो सी एम से उल्टा सीधा बोलता रहता है। अब इससे उसका क्या फायदा? लेकिन साहब उसके साथ कुछ ज्यादा मत करना, उसे बुलाना, एक सख्त वार्निंग देना और उसे छोड़ देना। और साहब एक बात और भी कहनी है, मैं भी हूं ना इस इंक्वायरी में, मुझसे पूछे बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलना चाहिए, यह बात आप उसे समझा देना।
हाँ वासुदेव, वो पुलिस ऑफिसर है ना परमार, उसे यहां भेज दो। हाँ, मुझे उससे मिलना है।
साहब तो मैं चलूं, एक जरूरी काम है साहब, सच कह रहा हूं।
तुम कहाँ जा रहे हो? नहीं जा सकते। कहा ना बैठो, तुमसे छुपाकर मुझे उससे कोई बात नहीं करनी है।
आ? अब, लेकिन साहब वो कुछ भी कह सकता है।
वो कुछ नहीं कहेगा।
साहब पानी पीना है, प्यास लगी है, तो मैं जाऊं?
हाँ परमार, बड़ी तारीफ सुनी है, बैठो।
सर।
तुम कहाँ जा रहे हो?
जरा मुझे बाथरूम जाना है।
अभी तो वो कराए थे ना।
नहीं वो मेरा पेट खराब है ना।
चलो बैठो। देखो, जहां तक हो सकता है सबकी बात सुनता हूं, और अगर जरूरत होती है तो मैं जवाब भी देता हूं, वरना चुप रहता हूं। कई लोग इसका गलत मतलब निकालते हैं, बिल्कुल इसकी तरह है।
इन्हें लगता है कि मैं कोई साजिश कर रहा हूं। <laughs> है कि नहीं?
साहब,
तुम्हारे बारे में इन्होंने बहुत सी शिकायतें की हैं, लेकिन मुझे पता है इनमें कितनी सच्चाई है।
अ, अ, नहीं अ, अ,
यहां खतरा हर किसी को है, सिर्फ सी एम साहब को नहीं। पार्टी में मतभेद होते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि एक दूसरे को जान से मरवा देंगे। पार्टी का मतलब ही है सबको साथ में लेकर चलना। और फिर हमारी पार्टी की तो जनता में अच्छी साख है। विरोधी पार्टी के बारे में दुनिया में बहुत कुछ बोला जाता है, भले इस बात से उन्हें फर्क ना पड़ता हो, मगर हमारी पार्टी में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हम जो वादा करते हैं उसे पूरा भी करते हैं। जनता को हमारी पार्टी से बहुत उम्मीदें हैं और हमने उनकी उम्मीदों को पूरा करने की कोशिश भी की है। ये सच है कि हम उनकी उम्मीदों पर खरे नहीं उतरे हैं। मुझे कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन सच तो यही है। मेरे विरोधी भी अच्छी तरह जानते हैं कि मैं हमेशा सच बोलता हूं। इसके बाद भी उन्हें शिकायत है तो ठीक है, फिर उन्हें अपना काम करने दो। सत्य किसी को तो बोलना ही पड़ेगा। तुम्हें पूरी छूट है कि तुम खुलकर अपनी तहकीकात करो। अगर कभी तुम्हें लगता है कि मैं दोषी हूं तो भी किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। आधी रात को भी पूछताछ के लिए आ सकते हो, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा। अब तो ठीक है ना, या मुझसे कुछ और चाहिए?
सर।
तुमसे एक बात और कहना चाहता हूं। मैं अच्छी तरह से ये जानता हूं कि हमारी पार्टी से ये नई जनरेशन बिल्कुल खुश नहीं है। हम इनका दुख दर्द समझने में पूरी तरह से नाकामयाब रहे हैं। इससे मुझे इनकार नहीं है। पार्टी की जो साख है उसकी वजह है हमारे बुजुर्ग नेताओं का त्याग। उसी जनरेशन का हिस्सा हैं हमारे सी एम साहब। उनकी जिंदगी हमारे लिए अपनी जान से भी बढ़कर है, याद रखना।
सर।
<clears throat> Parmar, एक मिनट बैठो।
सर, मैं भी आऊं? आ?